दोस्तों, अगर आपके पास कोई फोन है, जब भी आप उस फोन से किसी को कॉल लगा रहे हैं तो कॉल इंडेड आ रहा है कुछ इस तरीके से। सो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, प्रॉपर सोल्यूशन बताएंगे आपको किस तरीके से इस चीज को फिक्स करना है। आपको किसी भी मैकेनिक के पास, किसी भी दुकानदार के पास नहीं जाना। अगर आप दुकानदार के पास जाएंगे तो आपको पाँच सौ रुपये कम से कम नहीं तो पाँच सौ रुपये देना पड़ जाएगा। हजार रुपया भी ले सकता है, ज्यादा भी ले सकता है, लेकिन कम से कम आपको फाइव हंड्रेड देना ही पड़ेगा। सो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हुए जान लेते हैं कि हम इस चीज को कैसे फिक्स करेंगे। लेकिन एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज वीडियो को एक लाइक जरूर देना, प्लीज लाइक कर देना और इस वीडियो को शेयर कर देना उन दोस्तों के पास जिनको यह प्रॉब्लम हो रही है। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को ऑल पर सेट कर देना। और आप एक चीज कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना आपको क्या प्रॉब्लम हो रही है, आपका मॉडल कौन सा है, कमेंट करके जरूर बताना। दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक कस्टमर का फ़ोन आया हुआ है जो वीवो का फ़ोन है और काफ़ी ओल्ड मॉडल है, लेकिन जब भी मैं कॉल कर रहा हूँ तो कॉल इंडेड हो रहा है। ठीक है, आप देख सकते हैं कॉल इंडेड हो रहा है। तो मैं आपको तीन तरीका बताऊंगा, तीनों तरीका आपको फॉलो करना है, आपका काम हो जाएगा हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ में। आप देख सकते हैं कि जब भी मैं कॉल कर रहा हूँ कॉल ऑटोमेटिक कट हो रहा है। अब दोस्तों पहले ट्रिक में क्या करना, आपको अपने सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद में आपको मोबाइल नेटवर्क में चले जाना है। ठीक है, अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। तो पहला है नेटवर्क मोड का, यहाँ पर शायद थ्री जी रहे तो आपको फोर जी कर देना है। ठीक है, और दूसरा डाटा रोमिंग, डाटा रोमिंग आपको ऑन कर देना है। यहाँ पर एक वी ओ एल टी का ऑप्शन आता है, आपको वी ओ एल टी ऑन कर देना है। लेकिन आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक ऑप्शन काम नहीं कर रहा है, तो अभी यह काम करेगा। ठीक है, एक्चुअली कभी-कभी मोबाइल हैंग करने लगती है या फिर कुछ प्रॉब्लम हो जाती है जिसकी वजह से यह काम नहीं करता। ठीक है, तो यहाँ पर आपको ए पी एन पे क्लिक करना है, ए पी एन को आपको रीसेट कर देना है। ठीक है, रीसेट कर देना है ए पी एन को। आप देख सकते हैं कि हमने ए पी एन रीसेट कर दिया। ठीक है, आपको मैंने जितनी सारी सेटिंग बताई आपको सारी की सारी सेटिंग कर लेनी है। नेटवर्क मोड में फोर जी कर देना है, डाटा रोमिंग को आपको ऑन कर देना है और यहाँ पर आपको एक वी ओ एल टी का ऑप्शन मिलेगा, फिलहाल यहाँ पर नहीं है तो आपको वी ओ एल टी ऑन कर देनी है। ए पी एन में जाके ए पी एन को रीसेट कर देना है। अब यहाँ पर आपको एक कैरियर का ऑप्शन मिलेगा, आप देख सकते हैं कि कैरियर का ऑप्शन शो कर रहा है, तो कैरियर पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर कुछ टाइम लेगा, ठीक है, कुछ टाइम लेगा, ये सर्च कर रहा है, तो यहाँ पर सारी कंपनियाँ आ जाएंगी। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जियो ऑटोमेटिक इसने सेलेक्ट कर लिया, तो आपको कैरियर ऑफ करके यहाँ पर जियो ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएगा। फिर आपको बैक आना है, कॉल लगाना है, आपका कॉल हंड्रेड परसेंट जाना स्टार्ट हो जाएगा। अगर नहीं होता है, ठीक है, अगर नहीं होता है इतना करने के बाद, तो आपको दूसरा ट्रिक अप्लाई करना है। दूसरे ट्रिक में आपको क्या करना है, आपको जाना है मोड सेटिंग में। मोड सेटिंग में जाने के बाद में आपको नीचे, नीचे यहाँ पर आपको एक रीसेट का ऑप्शन मिल जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर देखो रीसेट ऑल सेटिंग है, तो आपको रीसेट ऑल सेटिंग पर क्लिक करना है, नहीं तो आप सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। यह ऑप्शन अलग-अलग ऑप्शन में होता है, वीवो में, ओप्पो में, ठीक है, तो मोड सेटिंग में जाके देख लेना, नहीं तो आपको कहीं और पर मिल जाएगा। तो आपको रीसेट ऑल नेटवर्क सेटिंग करनी है, ठीक है। आपका मोबाइल यहाँ पर फॉर्मेट नहीं होगा, टेंशन मत लो, बस आपका जो नेटवर्क है वह रीसेट हो जाएगा। तो इतना करने के बाद भी मेरा काम नहीं होता, लेकिन आपका 110% हो जाएगा। अब दोस्तों इस फ़ोन में प्रॉब्लम क्या थी, इस फ़ोन में VoLTE शो नहीं हो रहा था, VoLTE की वजह से हमारा कॉल नहीं लग रहा था। तो मैंने क्या किया, मैंने इस फ़ोन को कर दिया अपडेट, ठीक है। तो आपको तीसरे ट्रिक में अपने फ़ोन को अपडेट करना है। सच्ची बता रहा हूँ, आपका पहले ट्रिक में हो जाएगा, अगर नहीं होता है तो दूसरे ट्रिक में 100% हो जाएगा, अगर दूसरे ट्रिक में भी नहीं होता है तो तीसरे ट्रिक में इसका बाप भी होगा, ठीक है। आपको अपने फ़ोन को अपडेट करना है, जैसे आप अपडेट करेंगे आपका फ़ोन VoLTE हो जाएगा, यानी VoLTE सपोर्ट करने लग जाएगा। आप देख सकते हैं अभी जो हमारा नेटवर्क आ रहा है वो VoLTE आ रहा है, यानी हमारा अभी कॉल लगना स्टार्ट हो जाएगा। पहले VoLTE नहीं आ रहा था, लेकिन अभी VoLTE आ रहा है, यानी जो हमारा फ़ोन है वह अब लगना स्टार्ट हो चुका है। आप देख सकते हैं।
सो, उम्मीद करता हूं कि आप समझ गए होंगे। जो तरीका मैं आपको बताया आप इस तरीके से करना, आपका काम हो जाएगा। अगर अभी भी आपको प्रॉब्लम आ रही है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना। तीन तरीका बताया, तीनों तरीके में आपका हो जाएगा। बस VoLTE शो होना चाहिए, ठीक है, OLT शो होना चाहिए, आपका काम हो जाएगा। So like share channel subscribe करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।